दोस्तों, इस Neck design को बनाने के लिए आपको सबसे पहले तो एक नॉर्मली किसी भी शेप में, ज़रूरी नहीं कि यही वाली शेप हो, एक नेक काट लेना है। और नेक काटने के बाद में इस नेक को, कोई भी नेक हो, कुर्ती के ही कपड़े पे सेम चिपका लेना है और थोड़ा कपड़ा ऊपर की तरफ फोल्ड कर लेना है। इसी तरह के दोस्तों अगर आपको और भी ज़्यादा खूबसूरत खूबसूरत डिज़ाइन चाहिए तो आप हमें हमारी Website पर फॉलो कर लें, जिसका नाम है W W W dot Rup fashion point dot com. और दोस्तों इस डिज़ाइन में सबसे मेन चीज़ ये रहेगी, आपको एक लेस भी ले लेनी होगी, जिसकी मदद से बहुत ही खूबसूरत सा Neck design पूरा बनकर तैयार होगा। और दोस्तों Neck design बनाने के लिए आपको अपनी कुर्ती की कटिंग किस प्रकार से करनी होगी ये भी देख लीजिए। आपको अपनी कुर्ती का फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट इस प्रकार से काटना है। देखिए हमने जो कटिंग की है, तीरा कुर्ती कॉलर वाले के हिसाब से कटिंग किया है और आधा इंच अपनी कुर्ती की जो बैक है वो एक्स्ट्रा रखी हुई है लंबाई में। अब हम सबसे पहले नेक को चिपका लेते हैं नॉर्मल तरीके से कुर्ती के ही कपड़े पे। तो देखिए दोस्तों, हमने अपने नेक को कुर्ती के कपड़े पर चिपका लिया है और चिपकाने के बाद में थोड़ा कपड़ा ऊपर की तरफ फोल्ड कर दिया है। इसके बाद दोस्तों इस नेक को नॉर्मल तरीके से ही बनाना है, लेकिन इसमें क्या करना है, आपको उल्टी तरफ रख के सीधी तरफ को पलटी मारना है। तो इसे हम बना देते हैं कुर्ती के फ्रंट वाले पार्ट में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपना नॉर्मल तरीके से नेक बना लिया है और नेक के दोनों साइड पर किनारे की सिलाई लगा दी है, जिसकी वजह से देखिए नेक भी आपको काफ़ी खूबसूरत नज़र आ रहा होगा। अब क्या करना है दोस्तों, आपको एक लेस लेनी है। आप लेस अपने हिसाब से किसी भी प्रकार की ले सकते हैं। और लेस को कैसे यूज़ करेंगे देखिए, जो आपने नेक बनाया है उस नेक के बीच सेंटर में ऐसे ऐसे रखते हुए आपको बिल्कुल एकदम पान सेप की शेप में ही लगाना है पूरे गले में। और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, कपड़े के दो टुकड़े लेने हैं कुर्ती के ही, जिनकी लंबाई रहेगी 12 इंच और चौड़ाई रहेगी 5 इंच। तो इनमें आपको पाइपिंग लगानी है एक एक साइड पे, एक इधर और एक इधर। तो ये हमारी पाइपिंग है रेडीमेड, ये आपको मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों दोनों तरफ पाइपिंग लगाने के बाद आपको क्या करना है, एक कोई भी रफ कपड़ा ले लेना है जिसकी लंबाई इतनी ही होगी 12 इंच। ये हमने एक रफ कपड़ा लिया है, ये बाद में फेंक दिया जाएगा, यूज़ में नहीं है। इसके ऊपर दोस्तों हम अपने इस पैटर्न को ऐसे रखेंगे और रखने के बाद दोस्तों इसी के बराबर में हम दूसरा भी पैटर्न पाइपिंग से पाइपिंग मिलाकर रखेंगे और कच्ची सिलाई लगा देंगे।
इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस जो पट्टी आपने तैयार की है इस पट्टी को अपने नेक में अटैच करना है। कैसे करना है देखिए, ये जो आपका नेक है पहले आप पट्टी नीचे रखें और नेक को इस तरीके से इसके ऊपर ऐसे सेट करें। ये आपका जो सेंटर है बिल्कुल एकदम सेंटर में ही आना चाहिए। तो ऐसे रखने के बाद में आप कन्नी की सिलाई मारकर कपड़े को नीचे वाले को अटैच कर दें। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपनी कुर्ती को इस प्रकार से दोबारा में फोल्ड करना है जैसे आपने कटिंग की थी इसकी। तो ये हमने बिल्कुल उसी तरीके से फोल्ड कर लिया है। और फोल्ड करने के बाद में दोस्तों आपको इसमें कॉलर के लिए हाला काटना होगा। तो हाला कैसे काटेंगे देखिए, हाला काटने के लिए आप यहाँ से एक पौने तीन पर मार्क लगाएं, मतलब कि थ्री माइनस क्वार्टर। इस तरीके से लगाने के बाद तीन इंच ऐसा ऐसा लगा लें और लगाने के बाद दोस्तों हम इस निशान को इस प्रकार से गोल करेंगे और गोल करने के बाद सेम इस पर कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए कटिंग होने के बाद में इसका जो लुक है वो कुछ इस प्रकार से आ गया है। इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसके बीच में जो हमने रफ कपड़ा लगाया था इसको खोल के फेंक देंगे। तो दोस्तों देखिए हमने बीच वाला जो कपड़ा था वो निकाल कर फेंक दिया है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसकी एक साइड पर दो लुप्पियाँ लगानी है। देखिए कैसे लगाएंगे। लुप्पियाँ लगाने के लिए दोस्तों हमने यहाँ पर अपनी रेडीमेड डोरी में से ये टुकड़े इस तरीके से कट किए हैं। इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर ऐसे इसको अटैच कर देंगे। और अब हम क्या करेंगे दोस्तों, अपने इस फ्रंट को बैक में अटैच करेंगे। तो ये हमारा बैक पार्ट है, इसको हम इस तरीके से खोलेंगे और बैक पार्ट का सीधा वाला भाग ऊपर की तरफ रखते हुए अपने फ्रंट को इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे और रखने के बाद इसकी कंधी जोड़ देंगे। कंधी जोड़ने के बाद देखिए दोस्तों इसका जो लुक है वो कुछ इस प्रकार से आ गया है। और जो ये एक्स्ट्रा मार्जिन आप देख रहे हैं इसका थोड़ा थोड़ा, इसको हम इस तरीके से हल्का करके काट देंगे। और इसमें दोस्तों हम नॉर्मल तरीके से एक कॉलर चढ़ाएंगे गोल, जो कि फुल कॉलर होगा। दोस्तों अगर आपको फुल कॉलर काटना और बनाना और चढ़ाना नहीं आता है तो हमने इसके लिए अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक को क्लिक करके आप कॉलर काटना, चढ़ाना, बनाना सीख सकते हैं।
तो देखिए दोस्तों, हमने कॉलर चढ़ाने के साथ साथ कॉलर में भी एक लेस लगा दी है और साथ ही कुछ मोती लगा दिए हैं, जिनकी वजह से हमारे पूरे नेक का जो लुक है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो गया है। दोस्तों, आप इस Neck design को सर्दी वाले सूट में बना सकते हैं क्योंकि ये बंद Neck design है, इसमें आपको ठंड नहीं लगेगी। तो दोस्तों, किस किस को हमारा ये आज का Neck design पसंद आया है जल्दी से कमेंट करके बताएं। और दोस्तों, कौन-कौन इस Neck design को बनाकर पहनने वाला है वो भी हमें इस बात में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को क्लिक ज़रूर कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर जल्दी-जल्दी मिलती रहे। और अगर किसी कारण नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है तो आप हमें हमारी Website पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका नाम है W W dot Rup fashion point dot com.